नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pabbly Connect के इस यूट्यूब चैनल पे। आज का हमारा टॉपिक है create a Wix product from Google Sheets row. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप ऑटोमेटिकली Wix में प्रोडक्ट क्रिएट कर सकते हैं जब भी आपके पास डेटा ऐड हो गूगल शीट्स की रो में। जी हाँ दोस्तों, ये पूरा प्रोसेस आप ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से। अब जानते हैं प्रोसेस कैसे वर्क करता है। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ट्रिगर में हम लेंगे गूगल शीट्स, एक्शन में हम लेंगे Wix। तो जब भी कोई न्यू रो एडेड होगी, जब भी उस रो में डेटा ऐड होगा, तो उस डेटा के बेसिस पे ऑटोमेटिकली Wix में प्रोडक्ट क्रिएट हो जाएगा Pabbly Connect की मदद से। तो अगर आप ये प्रोसेस सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ऑलराइट फ्रेंड्स, तो ये है Pabbly का लैंडिंग पेज और आप इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउजर में टाइप करके pabbly dot com. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो दोस्तों अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको क्लिक करना होगा साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर लेंगे केवल दो मिनट में। मैं क्लिक करूँगा साइन इन वाली बटन पे क्योंकि मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, वो क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, उस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोलेगा एंटर वर्कफ्लो नेम here. तो दोस्तों बेसिकली हमको यहाँ पे हमारी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है। लेट्स से मैं मेरी वर्कफ्लो को यहाँ पे नाम देना चाहता हूँ create a Wix product from new Google Sheets row. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं आपकी वर्कफ्लो को। उसके बाद आपको क्लिक करना है क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे ये वाली स्क्रीन पे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जिनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर और एक्शन पे ही पूरा automation काम करता है। ट्रिगर बोलता है when this happen, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो, तो एक्शन बोलता है do this, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे automation को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारे automation में। तो आइए ट्रिगर एप्लीकेशन चूज करते हैं जो कि है गूगल शीट्स। तो हम यहाँ पे सिंपली टाइप करेंगे गूगल शीट्स और आपको यहाँ पे नीचे गूगल शीट्स दिख जाएगी। उसके बाद आपको इसको चूज कर लेना है और ट्रिगर इवेंट में दोस्तों आपको चूज करना है न्यू और अपडेटेड स्प्रेडशीट रो। यहाँ पे आपको एक वेबहुक यूआरएल मिल जाएगा। अब दोस्तों वेबहुक यूआरएल की मदद से आप कोई सी भी एप्लीकेशन को Pabbly Connect के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, जैसा ब्रिज की तरह काम करता है। और इसी वेबहुक यूआरएल की मदद से हम गूगल शीट्स और Pabbly Connect के बीच में एक सेटअप बनाएंगे। यहाँ पे आपको कुछ स्टेप्स नीचे गिवन है, जैसे कि make sure you are logged in to single Google Sheets account while doing the setup, watch tutorial here. यहाँ पे एक ट्यूटोरियल भी गिवन है जिसकी मदद से आप पूरा प्रोसेस जान सकते हैं कि कैसे आपको ये पूरा प्रोसेस बनाना है। Create a new spreadsheet, navigate to the extensions, move to add-ons op-, option and then click on get add-ons. तो आइए मैं आपको ये पूरा प्रोसेस बताता हूँ, आपको ये पूरा प्रोसेस कैसे सेटअप करना है। आप सबसे पहले इस वेबहुक यूआरएल को ऐसे कर लें कॉपी, ऑलराइट। फिर हम आ जाएंगे हमारी गूगल शीट्स पे। अब दोस्तों ये गूगल शीट मैंने क्रिएट करी है जिसका नाम है Wix प्रोडक्ट्स लिस्ट और यहाँ पे एक प्रोडक्ट देख सकते हैं, set of cups, price, S K U, weight and description. तो दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है एक्सटेंशंस पे और उसके बाद आपको क्लिक करना है एड ऑन्स पे।
उसके बाद आपको क्लिक करना है गेट एडॉन्स पे। तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जिसका नाम है गूगल वर्क स्पेस मार्केट प्लेस और यहाँ पे आपको सर्च ऐप्स में सर्च करना है Pabbly Connect वेबहुक्स। और आप देख सकते हैं Pabbly Connect वेबहुक्स मेरे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। आपको इस प्रोसेस से यहाँ से Pabbly Connect वेबहुक्स को आपके सिस्टम में इंस्टॉल कर लेना है। इसको यहाँ पे मैं कर दूंगा क्लोज। अब दोस्तों आपको फिर से जाना है एक्सटेंशंस पे और नीचे आपको दिखेगा Pabbly Connect वेबहुक्स, उस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको जाना है इनिशियल सेटअप पे। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे इनिशियल सेटअप का और इस इनिशियल सेटअप में आप देख सकते हैं कुछ डिटेल्स जैसे कि सिलेक्टेड शीट में शीट वन शो हो रहा है जो कि हमारे सिस्टम ने ऑटोमेटिकली फेच कर लिया है। यहाँ पे शीट वन, जैसा कि आप नीचे भी देख सकते हैं शीट वन है ये, तो ये ऑटोमेटिकली, अ, मेरे सिस्टम ने फेच कर लिया। और तो वेबहुक यूआरएल में हमको वो पर्टिकुलर यूआरएल पेस्ट कर देना है जो हमको Pabbly Connect से रिसीव हुआ है। तो ये Pabbly Connect से हमको एक वेबहुक यूआरएल रिसीव हुआ है, इसको हमने कॉपी कर लिया है। इसको आपको सिंपली इधर पर कर देना है पेस्ट। उसके बाद दोस्तों ट्रिगर कॉलम में लिखा है the trigger column will be your final data column on which if the data is added the whole of that row data will be sent to the webhook URL. तो दोस्तों यहाँ पे आपको पर्टिकुलर लास्ट डेटा कॉलम यहाँ पे डालना है जिसमें आपका डेटा है। तो यहाँ पे हमारा स्प्रेडशीट का लास्ट डेटा कॉलम है कॉलम ई, तो हम यहाँ पे सिंपली टाइप कर देंगे कॉलम ई। आपको यहाँ पे लास्ट डेटा कॉलम आपके स्प्रेडशीट का वो वाला डेटा कॉलम डालना है जो आपका लास्ट डेटा कॉलम होगा। उसके बाद आपको क्लिक करना है दोस्तों सेंड टेस्ट वाली बटन पे और आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे हमको यहाँ पे लिखा आ रहा है टेस्ट डेटा सेंड सक्सेसफुली और फिर आपको क्लिक कर देना है सबमिट पे। तो यहाँ पे आपको एक मैसेज मिल जाएगा सेटअप कॉन्फ़िगर्ड सक्सेसफुली। इसका मतलब ये है कि हमारा जो गूगल शीट और Pabbly Connect का कनेक्शन है वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। और जैसे ही मैं आपको नीचे बताऊंगा तो आप देख सकते हैं हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स भी रिसीव्ड हो गया है। वेट में यहाँ पे हमको शो हो रहा है फोर, जो कि हमारे प्रोडक्ट का वेट है। आप देख सकते हैं वेट यहाँ पे फोर है और हमको सारी डिटेल्स यहाँ पे रिसीव्ड हो गई हैं। स्प्रेडशीट नेम है Wix प्रोडक्ट्स लिस्ट, उसके बाद sheet name, sheet I D, S K U, row index, product name, price, description, ये सारी डिटेल्स हमको Pabbly Connect में रिसीव्ड हो गई हैं। तो दोस्तों ये जो फर्स्ट स्टेप है हमने यहाँ पे पूरी कर ली हमारे automation की। अब आपको जाना है एक्शन पे और एक्शन में आपको चूज़ करना है Wix। तो आप सिंपली टाइप करें यहाँ पे Wix और आपको Wix नीचे शो होगा, उसको आपको चूज़ कर लेना है। और उसके बाद दोस्तों आपको एक्शन इवेंट में चूज़ करना है क्रिएट प्रोडक्ट, क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट Wix अकाउंट। तो दोस्तों बेसिकली हमको यहाँ पे हमारा जो Wix का अकाउंट है उसे Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं आपको, add new connection, select existing connection. तो अगर आपने ऑलरेडी साइन इन करके रखा है आपके Wix एप्लीकेशन में या कनेक्शन बिल्ड करके रखा है Pabbly Connect के साथ, तो आपको जाना है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ। मैं जाऊँगा ऐड न्यू कनेक्शन के साथ और क्लिक करूँगा कनेक्ट विद Wix। तो यहाँ पे दोस्तों आप ये हमसे पूछ रहा है ऐप आईडी और सीक्रेट आईडी और नीचे लिखा है enter app ID and secret ID from your Wix developer app. You can create your Wix developer app as explained here. तो आइए इस पर हम क्लिक करते हैं तो आप आ जाएंगे यहाँ पे एक ट्यूटोरियल पे जिसकी मदद से आप ये पूरा सेटअप कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं connecting Wix to Pabbly Connect. To connect your Wix account to Pabbly Connect you need to create an app in the Wix developer center to obtain app ID and app secret. Alright, तो यहाँ पे हमको दिख रहा है log in to the Wix developer center at D E V dot Wix dot com using your Wix credential. तो आइए हम इस पर क्लिक करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं Wix डेवलपर्स यहाँ पे शो हो रहा है उसके बाद दोस्तों आपको जाना है माय ऐप्स पे और यहाँ पे आपको क्लिक करना है क्रिएट न्यू ऐप पे। लेट्स से यहाँ पे हम एक टेस्ट ऐप क्रिएट कर रहे हैं अभी, तो यहाँ पे हम हमारे ऐप को यहाँ पे नाम दे देंगे my new test app. Alright, आप आपके हिसाब से यहाँ पे कोई भी नाम दे सकते हैं आपके ऐप को। उसके बाद दोस्तों मैं आपको वापस दिखाता हूँ ये पब्लिक सपोर्ट जो हमको डिस्क्रिप्शन यहाँ से रिसीव्ड हुआ है। इसमें लिखा है click the create your first app button, तो हमने ये चीज़ कर ली है। उसके बाद लिखा है go to OAuth in the left menu, here you can find the app ID and app secret. Then enter this URL in the redirect URL field and navigate to permission. A save changes pop dialog box will appear. Click on save and continue button to save the changes. तो आइए हम इतना प्रोसेस करते हैं। हम आ जाएंगे वापस इस Wix डेवलपर्स पे और उसके बाद लेफ्ट हैंड साइड पे आपको जाना है ओ ऑथ वाले ऑप्शन पे। तो आपको यहाँ पे मिल जाएगी आपके ऐप की आईडी और ऐप का सीक्रेट की। तो आइए ये आईडी हमको यहाँ पर रिसीव हो गई, इसको यहाँ से हम कर लेते हैं कॉपी और सिंपली Pabbly Connect में आके इसको यहाँ पे ऐप आईडी में कर देना है पेस्ट। उसके बाद हमको एंटर सीक्रेट आईडी भी यहाँ पे पेस्ट करना है, तो हम यहाँ पे आ जाएंगे वापस इस ओ ऑथ वाले पेज पे। ऐप सीक्रेट की भी नज़र आ रही है तो इसको हम यहाँ पे कर लेंगे कॉपी और Pabbly Connect में आके इसको कर देंगे पेस्ट। इतना करने के बाद दोस्तों आपको वापस से जाना है ओ ऑथ पे और यहाँ पे आपको रीडायरेक्ट यूआरएल में पर्टिकुलर यूआरएल पेस्ट कर देना है जो आपको यहाँ से मिलेगा Pabbly सपोर्ट से। तो हम इस यूआरएल को कर लेंगे कॉपी और उसके बाद इसको यहाँ पे आपको कर देना है पेस्ट। इतना करने के बाद दोस्तों आपको ऐप यूआरएल भी देना है, तो लेट्स से यहाँ पे मैं एक ऐप यूआरएल दे देता हूँ। यहाँ पे मैंने एक रैंडम ऐप यूआरएल दे दिया है। उसके बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है सेव वाली बटन पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं your changes were successfully saved. अब आपको वापस Pabbly सपोर्ट पे जाना है और नीचे यहाँ पे लिखा है navigate to permission, a save changes pop dialog box will appear. Alright, और यहाँ पे आपको कुछ परमिशंस ऐड करनी है जैसे कि Wix developers, contact and members, Wix coupons and Wix stores. तो ये चारों एप्लीकेशन को आपको एनेबल करना है। तो हम वापस आ जाएंगे डेवलपर्स वाले पेज पे और यहाँ पे आपको दिखेगा परमिशंस वाला ऑप्शन लेफ्ट हैंड साइड पे, उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से ऐड परमिशंस पे क्लिक करना है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ऐड परमिशंस का ऑप्शन, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है और परमिशन कैटेगरी में आपको सर्च करना है जो परमिशन आपको एनेबल करना है। तो हमको Wix स्टोर्स वाली परमिशन भी एनेबल करना है, तो हम यहाँ पे Wix स्टोर्स सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद मैनेज प्रोडक्ट्स पे क्लिक करके सेव कर देंगे। उसके बाद हमको दो परमिशंस और ऐड करनी है। यहाँ पे Wix developers automatically permission add हो गई है। उसके बाद हमको दो परमिशंस और ऐड करनी है, तो जो कि है हमारी कॉन्टैक्ट्स एंड मेंबर्स वाली, तो हम यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स एंड मेंबर्स सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मैनेज ऑल परमिशंस पे सिलेक्ट करके क्लिक कर देना सेव वाली बटन पे और हमको कूपन्स वाली परमिशन भी एनेबल करना है, तो हम यहाँ पे फिर से एक बार ऐड परमिशन पे क्लिक करेंगे और सर्च या कैटेगरी में कूपन सर्च करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कूपन्स यहाँ दिख रहा है और मैनेज कूपन्स पे टिक करके क्लिक कर देंगे सेव वाली बटन पे। अब दोस्तों इतना प्रोसेस जब आप कर लें तो आपको जाना है Pabbly Connect में और यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है सेव वाली बटन पे और आप देख सकते हैं adding my new test app will allow it to manage members and contacts, manage coupons, manage products, read basic site and business info. और हमने यही परमिशंस वहाँ पे ऐड करी तो हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे एग्री एंड ऐड और आप देख सकते हैं हमारा जो ऑथराइजेशन है वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो गया। इसका मतलब ये है जो हमारा Wix एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया कनेक्ट। अब दोस्तों यहाँ पे आप कुछ डिटेल्स देख सकते हैं जैसे कि product name, product price, SKU, product weight, description और अदर डिटेल्स। तो ये वही चीज़ें हमको यहाँ पे शो रही हैं जो हमने हमारी गूगल शीट में ऐड करी हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं product name, price, S K U, weight and description, ये वाली कॉलम्स हमने ऐड करें, वो हमको यहाँ पे Pabbly Connect में शो हो रहे हैं। अब दोस्तों आपको यहाँ पे डेटा को करना है मैप। तो मैपिंग बहुत सिंपल है, मैं आपको बताता हूँ आपको ये पूरा डेटा कैसे मैप करना है। यहाँ पे हमको प्रोडक्ट नेम में प्रीवियस स्टेप का डेटा शो हो रहा है, जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये जो प्रीवियस स्टेप का डेटा हमको रिसीव्ड हुआ है, मतलब जैसा जो हमको प्रीवियस स्टेप में डेटा रिसीव्ड हुआ है गूगल शीट का, वो हमको यहाँ दिख रहा है। तो हमारा प्रोडक्ट नेम है सेट ऑफ कप्स, हमने उसको यहाँ पे मैप कर दिया। प्रोडक्ट प्राइस भी हमको मिला था, तो प्रोडक्ट प्राइस हम यहाँ से ऐड कर सकते हैं, जो कि है टू थाउजेंड, हमने इसको मैप कर दिया। उसके बाद एस के यू भी हम मैप कर देंगे, जो कि है टेन, तो हम यहाँ पे टेन को मैप कर देते हैं। प्रोडक्ट वेट है फोर, तो हम यहाँ पे प्रोडक्ट वेट फोर मैप कर देते हैं। और डिस्क्रिप्शन था हमारे प्रोडक्ट का, जैसा कि आप देख सकते हैं ग्लास गुड। ऑलराइट, तो दोस्तों ये जो मैंने स्टेप करी है इसको बोलते हैं मैपिंग। इसकी मदद से आप हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कैसे वर्क करता है आइए समझते हैं। अब जैसे मैंने फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जो इस फील्ड में डेटा मैप करा है सेट ऑफ कप्स टू थाउजेंड, उसका प्राइस है, S K U, weight and description. तो जब भी कोई न्यू प्रोडक्ट ऐड होगा, मतलब इस पर्टिकुलर शीट में अब जब भी कोई हम न्यू प्रोडक्ट ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स हमको यहाँ पे Pabbly Connect में रिसीव हो जाएंगी इस फील्ड में, क्योंकि हम मैपिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप मैनुअली टाइप करेंगे तो वो हमेशा स्टैटिक रहेगी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं मैनुअली टाइप कर दूँ ए बी सी डी, तो हर time A B C D हमको रिसीव होगा रेस्पॉन्स में, क्योंकि हम मैनुअली टाइप कर रहे हैं। अगर आप मैपिंग करते हैं तो आपको डायनेमिक रिस्पॉन्स मिलेगा ही मिलेगा। ये डिफरेंस है मैपिंग में और जब भी आप कोई मैनुअली चीज़ टाइप करते हैं। ऑलराइट, इतना प्रोसेस करने के बाद आप नीचे कुछ डिटेल्स देख सकते हैं, visibility, manage variants, product type, discount type, discount value और अदर डिटेल्स। तो जो कि ये मैंडेटरी फील्ड्स नहीं है अभी, तो अभी के लिए मैं इसको इग्नोर करता हूँ, आप इसको ऐड भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम क्लिक करेंगे save and send test request वाली बटन पे, और आप देख सकते हैं दोस्तों हमको एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स नीचे रिसीव हो गया। प्रोडक्ट नेम है सेट ऑफ कप्स, उसके बाद प्रोडक्ट टाइप है फिजिकल और डिस्क्रिप्शन यहाँ पे शो हो रहा है, एस के यू, वेट और अदर डिटेल्स हमको यहाँ पे शो हो रही है। प्राइस मिल गई हमें दोस्तों प्रोडक्ट की, इसमें I N R में हमारी प्राइस थी वो हमको यहाँ पे शो हो रही है। और उसके बाद हमको बहुत सारी अदर डिटेल्स यहाँ पे नीचे मिल गई हैं। यहाँ पे हमको लास्ट अपडेटेड और प्रोडक्ट क्रिएटेड डेट भी यहाँ पे रिसीव हो गई है। अब चेक करने की ये पूरा automation हमने जो क्रिएट करा है, जो integration बनाया है इन दोनों एप्लीकेशन के, ये सक्सेसफुली वर्क कर रहा है कि नहीं। तो इसके लिए मैं आपको ले चलूँगा Wix पे और यहाँ पे मैं जाऊँगा स्टोर प्रोडक्ट्स पे। तो यहाँ पे हमको जो प्रोडक्ट्स क्रिएट हुए होंगे उसका हमको डेटा यहाँ पे रिसीव हो जाएगा। और आप देख सकते हैं प्रोडक्ट्स में हमको यहाँ पे शो रहा है सेट ऑफ कप्स, जो हमने अभी एक प्रोडक्ट ऐड हो गया है हमारे Wix एप्लीकेशन में, सेट ऑफ कप्स, टाइप है physical, S K U ten, price two thousand, inventory in stock. तो दोस्तों इस तरह ये पूरा प्रोसेस काम करता है। ये दो स्टेप का प्रोसेस है। आइए समराइज करता हूँ इस पूरे प्रोसेस में मैंने क्या करा है। तो सबसे पहले मैंने ट्रिगर में लिया है गूगल शीट और एक्शन में मैंने लिया है Wix. ट्रिगर इवेंट में मैंने लिया न्यू और अपडेटेड स्प्रेडशीट रो और एक्शन में हमने Wix में लिया क्रिएट प्रोडक्ट। तो दोस्तों इस तरह ये पूरा automation आप भी बना सकते हैं, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स का इस्तेमाल हमने नहीं करा है। यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट, इसका मतलब ये इंस्टेंटली हमको Pabbly Connect रिस्पॉन्स जनरेट करके देगा।
जब भी कोई न्यू डेटा ऐड होगा हमारी गूगल शीट में। यहाँ पे दोस्तों आपको एक और चीज़ का ध्यान रखना है कि फॉर एग्जांपल जब आप ये सेटअप कर लें, जब आप ये फर्स्ट स्टेप का डेटा आप कर लेंगे, जब वेबहुक सेटअप कर रहे होंगे, तो यहाँ पे आपको गूगल शीट में जो एक्सटेंशन पे वाला ऑप्शन है उस पर आपको जाके यहाँ पे Pabbly Connect वेबहुक से फिर से क्लिक करके सेंड ऑन इवेंट वाली जो बटन है इसको आपको टर्न ऑन कर देना है। तो जब भी कोई न्यू डेटा आप अब ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली Pabbly Connect में वो डेटा आपको जाएगा और डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट होगा और न्यू प्रोडक्ट क्रिएट हो जाएगा आपकी Wix एप्लीकेशन में। तो दोस्तों इस तरह ये पूरा प्रोसेस आप बना सकते हैं। तो आइए हम इसको रियल टाइम में टेस्ट करते हैं कि ये पूरा प्रोसेस कैसे वर्क करता है। तो मैं आ जाऊँगा मेरी गूगल शीट पर, यहाँ तो लेट्स से यहाँ पे मैं नए प्रोडक्ट की डिटेल्स ऐड करता हूँ। सेट ऑफ ग्लास, ऑलराइट, और प्राइस इस बार हम रखेंगे लेट्स से थाउजेंड रुपीज़। एस के यू में रखता हूँ फाइव, वेट हम दे देंगे एक रैंडम वेट सिक्स, और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मैं ऐड कर दूंगा गुड्स। ऑलराइट, अब दोस्तों ऑटोमेटिकली ये प्रोडक्ट हमें को क्रिएट हो जाएगा Wix एप्लीकेशन में। मैं आपको दिखाता हूँ ये पूरा प्रोसेस कैसे वर्क करेगा। तो मैं जाऊँगा Wix पे और जैसे मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो हमको वो प्रोडक्ट यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं नया प्रोडक्ट क्रिएट हो गया, सेट ऑफ ग्लास, टाइप है फिजिकल, एस के यू फाइव है, प्राइस वन थाउजेंड है और इन्वेंट्री इन स्टॉक। तो दोस्तों इस तरह आप जब भी कोई डेटा ऐड करेंगे गूगल शीट में तो ऑटोमेटिकली वो प्रोडक्ट क्रिएट हो जाएगा आपकी Wix एप्लीकेशन में। तो ये बहुत ही यूजफुल automation है दोस्तों, आप इसको बहुत आसानी से बना सकते हैं। अगर आप इस वर्कफ्लो को टेस्ट करना चाहते हैं या इस वर्कफ्लो को बनाना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, तो आप सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी integration बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं या कोई डाउट है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइस रिलेटेड इशू है तो आप इस लिंक पे जा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.